Hello students, welcome to Mehta digital classes. How are you? बच्चों, हमारे सिक्स क्लास का इतिहास का सिक्स चैप्टर पढ़ रहे थे, नए प्रश्न एवं नए विचार। ठीक है, उस चैप्टर में हमने कुछ टॉपिक्स क्लियर कर लिए थे, जैसे महात्मा बुद्ध के बारे में, ठीक है, गौतम बुद्धा के बारे में और महावीर स्वामी, जैन धर्म जो है उसके बारे में हमने पढ़ लिया था। इसके अलावा संघ के बारे में हमने पढ़ा था कि संघ में रहने वाले जो बौद्ध भिक्षु होते थे उनके लिए कुछ नियम बनाए गए थे, जिन्हें विनय पिटक नामक ग्रंथ में लिखा हुआ मिलता है। ठीक है, इसमें क्या-क्या व्यवस्थाएं की गई थी उनके रहने के लिए, किस हिसाब से, वो सब जानकारी हमने पढ़ी थी। तो आज हम इसके आगे का एक छोटा सा टॉपिक है जो हमारा रह गया है इस चैप्टर का, वो हम कंप्लीट कर लेते हैं। Okay student, let's start the topic. Bihar Jain तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर ही निवास करते थे। जो जैन और बौद्ध भिक्षु होते थे वो एक से दूसरे स्थान पर घूमते हुए उपदेश देते थे। ठीक है, भिक्षा मांगते थे और उपदेश देते हुए घूमते थे। लेकिन जब बारिश का समय होता था तब यात्रा करना कठिन हो जाता था, तब एक ही स्थान पर क्या करते थे, निवास करते थे। ऐसे समय में अपने अनुयायियों के साथ में उद्यानों में बनवाए गए अस्थायी निवासों में तथा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। फिर जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक स्थायी शरणास्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया। तब कई शरणस्थल बनाए गए जिन्हें बिहार कहा गया। मतलब धीरे धीरे जैसे जैसे उनकी संख्या बढ़ती गई तो आवश्यकता भी बढ़ती गई। तो फिर उनके लिए क्या बनाया गया, विहार बनाए गए, उनके शरण स्थल बनाए गए, रहने का स्थान बनाया गया। क्योंकि कई बार ऐसा जैसे मौसम ऐसा होता था कि वो घूम नहीं पाते थे, जगह जगह यात्रा नहीं कर सकते थे, तो उनके रहने के लिए जो शरण स्थल बनाई गई उसे बिहार कहा जाता है। ठीक है, तो बिहार क्या है कि पहाड़ी को जैसे काट कर एक तरह की गुफा बनाई गई होती है। ठीक है, आरंभिक विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लग गया। पश्चिमी भारत में विशेषकर, पश्चिमी जो भारत का इलाका है वहाँ पे विशेषकर कुछ विहार जो है पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए। देखो लकड़ी के भी बनाए गए थे और उसके बाद में ईंटों के भी बनाए गए, लेकिन जो पश्चिमी भारत में देखें तो हम कुछ खास विशेषकर कुछ विहार जो थे वो पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए थे। एक बौद्ध ग्रंथ से ज्ञात होता है, जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग-अलग पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार क्या करते हैं, सब कुछ त्याग देते हैं। प्राय किसी धनी व्यापारी, राजा तथा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था।
स्थानीय व्यक्ति जो थे भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र, दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले में भिक्षु और भिक्षुणी लोगों को क्या देते थे? शिक्षा देते थे और मतलब उस धर्म के संबंधित उन्हें क्या देते थे? उपदेश देते थे। आगे आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैलने लग गया। इसके बारे में हम डिटेल से आगे वाला जो नाइन्थ चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं आश्रम व्यवस्था के बारे में। तो आश्रम व्यवस्था जैन तथा बौद्ध धर्म जिस समय लोकप्रिय हुए उस समय लगभग ब्राह्मणों ने आश्रम जो व्यवस्था है उसका विकास किया। यह आश्रम शब्द का तात्पर्य जो है वो लोगों द्वारा रहने और ध्यान करने के लिए प्रयोग में आने वाले स्थान से नहीं है, बल्कि बल्कि जो इसका तात्पर्य क्या है, जीवन के एक चरण से। आश्रम मतलब वो आश्रम नहीं कि लोगों के रहने का स्थान, ध्यान करने का, ठीक है, वो स्थान नहीं, बल्कि जीवन के एक चरण से इसका अभिप्राय है। जैसे चार तरह के आश्रमों की व्यवस्था रखी गई थी, ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम। ब्रह्मचर्य आश्रम के अंतर्गत क्या था कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, इनसे अपेक्षा की जाती थी इस चरण के दौरान में सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करे थे। मतलब ब्रह्मचर्य के दौरान क्या था कि शिक्षा ग्रहण की जाती थी और वो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य जो होते थे उन्हीं को ये अधिकार था कि इस समय के दौरान वो सादा जीवन बिताकर मतलब गुरु के आश्रम में रह, आश्रम में रह के अपना जीवन, घर के राजमहल सब कुछ छोड़ के गुरु के आश्रम में रहते थे और वहीं पे क्या करते थे, वेदों का अध्ययन मतलब शिक्षा प्राप्त करते थे और बाकी जो विद्याएँ हैं वो भी सीखते थे। गृहस्थ आश्रम आश्रम के अंतर्गत क्या होता था? <clears throat> गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ रूप के में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत, ठीक है, पहले तो ब्रह्मचर्य आश्रम हो गया, जैसे शिक्षा प्राप्त करते थे, जैसे हमारे जहाँ होता है, जैसे पहले विद्यालय जाता है बच्चा, ठीक है, बीस इक्कीस बाईस तेईस पढ़ाई पूरी हो जाती है, उसके बाद शादी करता है। इसी तरह से ब्रह्मचर्य के बाद में गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता। वानप्रस्थ के अंतर्गत जब गृहस्थ आश्रम के बाद में वानप्रस्थ, मतलब वानप्रस्थ मतलब वन में जाना, वन में प्रस्थान करना, फिर उन्हें जंगल में रहकर क्या करनी होती थी, साधना। अंततः सब कुछ त्याग कर, उसके बाद सब कुछ त्याग कर क्या हो जाते थे, संन्यासी बन जाते थे। मतलब ये जो आश्रम व्यवस्था है क्या होती थी, मतलब उस समय आयु जो मानी जाती थी औसत आयु सौ वर्ष मानी जाती थी, ठीक है ना। तो हर एक जो आश्रम का समय होता था पच्चीस वर्ष का, ठीक है। पहले पच्चीस वर्ष क्या होते थे, पहले पच्चीस वर्ष ब्रह्मचार्य मतलब शिक्षा के लिए फिक्स किए गए थे। उसके बाद में छब्बीस से लेके आगे पचास वर्ष तक गृहस्थ आश्रम, और फिर पचास से लेके पचहत्तर तक क्या होता था, वानप्रस्थ आश्रम और पिचहत्तर से सौ तक क्या होते थे? संन्यास आश्रम। मतलब सब कुछ त्याग के जीवन में क्या बन जाते थे? संन्यासी बन जाना। आश्रम अवस्था में लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया गया। प्राय स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी। उन्होंने अपने पतियों के द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था। मतलब स्त्रियों को वेदों को पढ़ने की अनुमति नहीं दी गई थी। संघ के जीवन से आश्रमों की व्यवस्था किस तरह भिन्न थी? यहाँ किन वर्णों का उल्लेख हुआ है और क्या सभी चार वर्णों को ये आश्रम व्यवस्था अपनाने की अनुमति थी? तो ये कुछ क्वेश्चन है आपके इसमें जो पूछे गए हैं। तो अन्यत्र इस कुछ एक ये अन्यत्र का पैराग्राफ जो आपके लास्ट में दिया गया है, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज है, इसको भी हम देख लेते हैं। एटलस में ईरान ढूंढो। जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे, उनकी शिक्षाओं का एक संकलन है ज़ेंद अवस्था। ये ज़ेंद अवस्था जो है ये इनकी एक पवित्र पुस्तक मानी जाती है। जैसे हमारी गीता होती है, मुस्लिम जो होते हैं उनकी कुरान शरीफ होती है, ठीक है, बाइबल होती है, उस तरह से ज़ेंद अवस्था भी क्या है, एक जो पारसी है इनकी एक पुस्तक है। ज़ेंद अवस्था की भाषा क्या है, इसमें वर्णित रीति रिवाज है, वेदों की भाषा रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। इसकी जो भाषा है और इसमें जो रीति रिवाज दिए गए हैं वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से बहुत मिलते हैं। <clears throat> जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सदविचार, सदवचन और सद कार्य। हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता एवं सदविचार प्रदान कीजिए जिनके जरिए हमें हम शांति बना सके। एक हज़ार से कुछ अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद इस ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा, मतलब इनके नाम से ही धर्म का नाम रखा गया। बाद में कुछ जरथुस्त्रवादी जो ईरान से आके गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग आज भी जो पारसियों के पूर्वज माने जाते हैं, ठीक है ना। तो ये चैप्टर हमारा बच्चों यहीं पे ख़त्म हो चुका है। तो हम नेक्स्ट क्लास में हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो अभी आपको सारे ही चैप्टर्स जो भी करवा दिए गए हैं वो सब लर्न करने हैं, क्योंकि अभी आपके एग्ज़ाम आ रहे हैं, आपके जो टेस्ट होने वाले हैं, एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उससे संबंधित आपको सिलेबस जो है मिल जाएगा और आपको उस हिसाब से अपनी तैयारी करनी है, ठीक है। ओके बच्चों, thank you and have a nice day.